मंगय वीरे, मुझे कहानी सुने बिना नीन नहीं आते मैं कहानी सुनाओंगा तो सोजेगी यह न कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुट हो रहे थे सिवाए एक शक्स के क्यूंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं है उसका नाम था मंगा घर के किसी स्याने आदमे को बला लो स्याना ही हो जी मैं वो तो उस दिन ऐसी बच्चों के साथ थोड़ा जिन्दगी की हर दौड में अबबल परिवार का सबसे लाइक लाडला काम दाम कुछ करना नहीं सारा दिन जरते ही रहना बस हाथों का तो पता नहीं पर उसके पैरों में जादू था नहीं पैसे नहीं ले सकते जी दादी के थी इससे शफाच ले जाती है क्या तुम नोकरी करोगे बंदूग मिलेगी जी तो डंडा बगरा सच धजबन ठन चले किधर बदली हुई है कैसे आज ये नजर अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वह और एक दिन उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई राजकुमारी कॉट सर्गी पिछे कानी सुनी है चिपचप सुन नेनों से बढ़ ले आपके गाह में दिल लगया जी राजाती लड़कियों को यह रोपने से सार फट जाते हैं नकुगडाई है वे मार रही तेरी रग में रखने जाओ कहानी राजकुमारी ने शुरू की है तो उसे ही कातम करनी चाहिए मैं अपनी ही पोती का रिष्टा एक अंग्रेज के नौकर से कर दू नहीं जी आपको गलत फैमी हुई है जी अंग्रेज बुरे लोग नहीं है मार राजा के हुकम के मुताबिक आप सब को दो खाली करना पड़ेगा कांदी जी ने कहा है कानून से बढ़कर कुछ नहीं होता है कानून से बढ़काजा होता है लाला जी सारा गुसूर मंगे का है जिंद नहीं हार ले बौत बुरा की है मंगे ने मैं मंगे नहीं शट दूका दिया उसने हमको तुझे क्या लगता है? तुम लोग की तकलीफ का अहसास नहीं है? अगर तुझे तकलीफ का अहसास हता न तो अंग्रेजों के तालवे ना चाड़ता तू तू बड़ा मतलब ही निकला मंगे सिर्फ आपने बारे में सोचा तू सच में फिरंगी होके रहे तू सच में फिरंगी होके रहे वक्त आगया हीरे फिरंगी को राजकुमारी नहीं मिलेगी तू नो जालत दादीना बनू मैंने तूनानी तू कहानी कहानी आगे तुझे खुद नहीं आती और मुझे सुना रहे